नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे संसद संस्कृत शिक्षा शास्त्र sanskrit pedagogy की बात करेंगे। आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु के कमेंट्स आ रहे थे कि सर संस्कृत की क्लास नहीं हो रही है। तो हमने ऐसा एक ठाना कि ऐसा क्लास क्यों ना किया जाए जिसमें हम महत्वपूर्ण 50 प्रश्न को कंबाइन करें जो आपके 10 से अधिक नंबर जो है कंफर्म कर दे। जी हाँ, ऐसी क्लास लेकर आए हैं जो आपके लिए मॉडरेट क्वेश्चन भी शामिल किए गए हैं और आपके एग्जाम के जैसे संभावित प्रश्न हो सकते हैं। ठीक है, 10 प्लस नंबर आप लोग इस 50 प्रश्नों पर ही कंप्लीट कर लेंगे। वो कैसे कर लेंगे, चलिए शुरुआत करते हैं। 50 महत्वपूर्ण प्रश्न आएंगे, फीडबैक करिएगा। बाकी प्रैक्टिस पर अभ्यास प्रश्न पर चल ही रहे हैं, बाकी आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगी। पहला प्रश्न जो है आप लोगों की स्क्रीन पर, चलिए शुरुआत करते हैं। प्रश्न दिया गया कि छात्राम उत्कृष्ट लेखान कर्तुम शिक्षकैः कुत्र अधिकम ध्यानम दद्यात् यस्य महत्वम सर्वाधिकम। अर्थात छात्रों के उत्कृष्ट लेखन के लिए व्याकरण पर सर्वाधिक ध्यान देना चाहिए। किस पर ध्यान देना चाहिए? अभिव्यक्ति, हस्तांतरण, व्याकरण। व्याकरण की बात कर रहे हैं। हमने क्या कहा, उत्तर भी बता दिया आपको, अगर आप समझ गए होंगे कि छात्रों के लिए जो है उत्कृष्ट लेखन के लिए किस पर सर्वाधिक ध्यान देना चाहिए, तो वह व्याकरण पर सर्वाधिक ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इसके ज्ञान से ही भाषा का दोषों का ज्ञान होता है और अशुद्ध वर्तनी परिमार्जन में सहायता भी मिलती है। दूसरा प्रश्न है, प्रथम कक्षायाय भाषा पुस्तके आदौ वर्णमाला दीयते ततः द्वय अक्षर शब्दाः अनन्तरं त्रय अक्षर शब्दाः अनन्तरं च कथा कवितः कविताः च एवं पुस्तके का पद्धति अनुसृता। प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि प्राथमिक स्तर पर सर्वप्रथम जो है आपके वर्णमाला यहाँ पे दिया भी गया है, सर्वप्रथम वर्णमाला, फिर दो अक्षर वाले दो अक्षर शब्द आए, यानी कि दो अक्षर वाले शब्द, फिर तीन अक्षर वाले शब्दों को सिखाया जाता है। तो ये जो प्रक्रिया है किस पद्धति का अनुसरण कर रही है, एवं पुस्तके का पद्धति अनुसृत है। ठीक है, ये जो आपकी प्रक्रिया है ये किस पद्धति का अनुसरण कर रही है? अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक पद्धति, पाठचर्या रूपरेखा पद्धति, ऊर्ध्वगामी या अधोगामी। तो आप सभी जानते हैं कि जो प्रक्रिया है ये आपके दोस्तों प्राथमिक स्तर पर सर्वप्रथम वर्णमाला, इसके बाद फिर दो अक्षर वाले, फिर तीन अक्षर वाले शब्दों को सिखाया जाता है। ये जो प्रक्रिया आपके ऊर्ध्वगामी, जी हाँ, ऊर्ध्वगामी पद्धति की बात करेंगे। सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा।
तीसरा प्रश्न क्या दिया गया है? एकस्य पाठस्य पाठन समय अधोलिखितेषु किम अत्यावश्यकम। देखिए, किसी भी पाठ को पढ़ते समय छात्र के लिए सबसे आवश्यक क्या होता है? पाठस्य अर्थावबोधनम, शीघ्रता पठनम, शुद्ध उच्चारण सह पठनम, विराम चिन्हाय शुद्धता प्रयोग है। तो आप सभी जानते हैं कि किसी भी पाठ को पढ़ते समय जो है सबसे अधिक आवश्यक जो होता है वह होता है पाठस्य अर्थबोध, कि वह उस पाठ को अर्थ का बोध करे ताकि उसकी समझ और स्मरण शक्ति में विकास हो सके। तो यहाँ पे आप लोगों का पाठस्य अर्थबोध ही पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि द्वितीय कक्षाएं शिक्षिका कक्षायां भावभंगिमया अव्यक्तस्याः च सह एकं बहुरुचिकरां कथां श्रावयति, ततः अनन्तरं सा कश्चन छात्रान् तां कथां स्वशब्दैः पुनः कथितुं निर्दिशति एवं सा आकलन करोति। अर्थात साथियों, दूसरी कक्षा की शिक्षिका एक रुचकर कहानी जो है, दूसरी कक्षा की शिक्षिका एक रुचकर कहानी सुनाने के बाद यदि छात्रों से उस कहानी को अपने शब्दों में कहने का निर्देशन देती हैं तो इसका अर्थ क्या होता है? सभी लोग बताइए। इसका अर्थ जो होता है वह हो जाएगा विषय के बोध का आकलन करना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? विषय का बोध का आकलन करना मतलब पठन अवबोधस्य हो जाएगा। दूसरी कक्षा की शिक्षिका एक रुचकर कहानी जो है सुनाने के बाद यदि छात्रों से अपने शब्दों में कहने का निर्देश देती है कहानी में, तो ये जो अर्थ होगा शिक्षिका में पढ़े गए विषय के बोध का आकलन कर रही हैं, अर्थात पठन अवबोधस्य की बात करेंगे। I hope सभी प्यार में समझ गए होंगे। पांचवा प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है। कक्षायाम मुद्रण समृद्ध वातावरणम इत्यस्य अभिप्राय है। देखिए साथियों, कक्षा में मुद्रण संबंधी वातावरण का अभिप्राय क्या होता है? तो कक्षा में मुद्रण समृद्ध वातावरण का जो अभिप्राय होता है वह साथियों होता है पठितेन विषयेण संबंधितानां लिखित सामग्रीणां भित्तिषु आलेखनम, अर्थात पढ़ाते समय विषय से संबंधित लिखित सामग्रियों का दीवारों अर्थात भित्ति, भित्तिषु लिखा हुआ ना यहाँ पे भित्तिषु, तो दीवारों भित्तिष पर चित्रण करना। आलेखनम मतलब क्या होता है? चित्रण करना होता है। तो कक्षायां मुद्रण समृद्ध वातावरणम इत्यस्य अभिप्राय, इसका अभिप्राय होगा पढ़ाते समय विषय से संबंधित लिखित सामग्रियों को दीवारों या भित्ति पर चित्रण करना। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एका पठनगत समय अस्ति, अर्थात पठनगत समस्या अस्ति यहाँ पे कौन सी हो जाएगी? तो पठनगत जो समस्या कहलाती है वह होता है डिसलेक्सिया, सभी जानते हैं। ठीक है, पठनगत समस्या को डिसलेक्सिया बोला जाता है। वर्गों की पहचान में वर्णमाला अधिगम में कठिनाई, वर्णों को उल्टा लिखना, स्वरों को लुप्त करना, ये सारा डिसलेक्सिया पर आता है। डिस्कैलकुलिया में गिनते समय जोड़ घटाना गुणा भाग करने में कठिनाई आती है तो डिस्कैलकुलिया बोलते हैं। और बुलिमिया जो होती है वह हर समय अपने वजन के बारे में सोचने रहना कि मेरा वजन घट गया, मेरा वजन बढ़ गया, वह बुलिमिया से, बुलिमिया से संबंधित हो जाएगा या बुलिमिया का विकार हो जाएगा, कमी हो जाएगी। अफेजिया होता है स्पष्ट उच्चारण में कमी व लेखन शक्ति में कमी। अगर आप स्पष्ट उच्चारण में आप कर, नहीं कर पा रहे हैं और लेखन शक्ति में आपकी कमी है तो वह अफेजिया कहलाती है। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे। सातवां प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर, कक्षायाम लेखनस्य प्रारंभक प्रारंभम कर्तुम शिक्षक है, अर्थात साथियों कक्षा में शिक्षक लेखन कार्य शुरू करने से पहले जो है क्या करना होगा। चार ऑप्शन दिए गए हैं, विद्यालयम आगम आगमनात् पूर्वं विभिन्न परिच्छेदानां या विभिन्न परिच्छेदान पठितुम छात्रां निर्देशयति, सुंदर हस्ताक्षरेण लेखितुम छात्रां निर्देशयतु, या विषयोपरि मंथनं कृत्वा विचाराणां निर्माणं कर्तुं छात्रां निर्देशि, या कृष्ण फलके कृष्ण फल के विषयोपरि लिखितं परिच्छेदनम् अनुलेखनं छात्रां निर्देशि। कक्षा में लेखन का या कक्षा में शिक्षक लेखन कार्य शुरू से करने के पहले जो है विषयोपरि मंथन कृत्वा, अर्थात विषय पर मंथन करके विचाराणाम निर्माणम कर्तुम छात्राम, विचारों का निर्माण करने के लिए छात्रों का निर्देश देता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि बालेन मातृभाषायाः अधिग्रहणं भवति प्रमुखतया, अर्थात साथियों प्रत्येक मनुष्य या छात्र में मातृभाषा का अधिगम जो होता है सभी जानते हैं किससे होता है, श्रवणेन अर्थात सुनने से होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न नौवां प्रश्न दिया गया है, उत्पादक कौशलेषु कस्य समावेशः अस्ति, अर्थात साथियों उत्पादक कौशल के अंतर्गत कौन कौन से आता है सभी बताइए। लेखन कौशल, लेखन संभाषण, लेखन संभाषण, श्रवण संभाषण, पठन लेखन, पठन श्रवण, सभी बताइए। तो उत्पादक कौशल कस्य समावेशः अस्ति, उत्पादक कौशल में या आपका कह सकते हैं उत्पादक कौशल के अंतर्गत जो होता है वो होता है पठन और लेखन। ठीक है, पठन और लेखन दोनों को शामिल किया जाता है उत्पादक कौशल में।
दसवां प्रश्न जो आप लोगों के स्क्रीन पर है, भाषायाय अधिग्रहण विषय का उक्त समीचीनम। अर्थात साथियों भाषा अधिग्रहण के विषय में प्रत्येक जो है उचित आपका कौन सा विषय होगा? तो आप सभी जानते हैं भाषा अधिग्रहण करने में सबसे जो उपयुक्त विषय वो कहलाता है वह कहलाता है प्रत्येक बालक बालक में भाषा अधिग्रहण जन्मजात शक्ति अस्ति। अर्थात साथियों भाषा अधिग्रहण के विषय में प्रत्येक बालक में भाषा अधिग्रहण की शक्ति जन्मजात होती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एकस्याय भाषायाः अधिगमनार्थम अध्ययनेस्तु कस्य महत्वम सर्वाधिकम। भाषा अधिगम के लिए सामाजिक संवाद सबसे महत्वपूर्ण होता है। क्या होता है? एकस्य भाषायाः अधिगमार्थम अध्ययनेस्तु कस्य महत्वम। तो भाषा अधिगम के लिए सबसे जो महत्वपूर्ण सर्वाधिक होता है वह होता है सामाजिक संवाद, क्योंकि इसके द्वारा बच्चे व अन्य लोगों के साथ सामाजिक अंतःक्रिया स्थापित करते हैं और अपने विचारों तथा भावनाओं को अभिव्यक्त भी करते हैं। तो सामाजिक संवाद की बात करेंगे, इसके द्वारा बच्चे अन्य लोगों के साथ सामाजिक अंतःक्रिया स्थापित करते हैं और अपने विचारों तथा भावनाओं को अभिव्यक्त करते हैं। अगला प्रश्न है, बाला है स्वाभाविकतया तस्य प्रथमां भाषाम। अर्थात साथियों प्रश्न क्या पूछा गया है कि बालक स्वाभाविक रूप से प्रथम भाषा का क्या करता है? अधिग्रहण करता है, पुनर्बलन करता है, अधिगच्छत करता है, अनुक्रोति करता है। सभी लोग बताइएगा। तो बालक जो होता है आप सभी जानते हैं स्वाभाविक रूप से प्रथम भाषा का क्या करता है? अनुक्रोति, अर्थात अनुकरण करता है। जी हाँ, क्या है? बालक स्वाभाविक रूप से प्रथम भाषा का अनुकरण करता है, क्योंकि अनुकरण के द्वारा ही बच्चा शीघ्रता एवं सहजता से सीखता है। आई होप सभी प्यारे मित्र सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। मेरे सभी प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना, सभी कमेंट कीजिएगा। जायसवाल सर आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं। ये टॉप फिफ्टी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट होंगे साथियों। अधोलिखितेषु किम ग्रहणात्मक कौशलम अस्ति। अर्थात साथियों इनमें से जो है ग्रहणात्मक कौशल कौन कौन है? पठन लेखनम, पठन और संभाषण, श्रवण और संभाषण, श्रवण और पठनम। देखिए ग्रहणात्मक कौशल की बात कर रहे हैं तो इनमें से जो ग्रहणात्मक कौशल है श्रवण और पठन होता है। सुनना और पढ़ना जो है यह ग्रहणात्मक कौशल की बात करेंगे। दोनों के द्वारा छात्र अधिगम कार्य करते हैं। ग्रहणात्मक कौशल में श्रवण और पठन दोनों ही ग्रहणात्मक कौशल हैं और इन दोनों के द्वारा छात्र जो है अधिगम कार्य करता है, श्रवण और पठन के द्वारा। शिक्षिका विशेष विशेषण विषय व्याख्यानम करोति।
सा तदा सर्वान् छात्रान् प्रत्येकं न्यूनति न्यूनम एवं स्वगुणं वर्णितुं निर्दिशति, अनन्तरं च तस्य लक्षणं ददाति, अयं विधि कथ्यते। अर्थात इस प्रश्न पर क्या पूछा गया है कि किस विधि के द्वारा उपरोक्त प्रक्रिया पूर्ण की जाती है। सभी लोग बताइए। जो प्रक्रिया दी है कि शिक्षिका जो है विशेषण विषय व्याख्या करोति, विशेषण विषय की व्याख्या करती है। इसके बाद तदा सर्वान् छात्रान् प्रत्येकं न्यून न्यूनाति न्यूनतम एवं स्वगुणं वर्णितुं निर्देशति। प्रत्येक छात्रों को जो है गुणों का वर्णन करना, उसके बाद फिर लक्षण का। तो ये जो अंतर है तस् तच् लक्षणम ददाति, ये जो लक्षण है किस विधि को, ये क्या विधि कह सकते हैं इसको, तो आप सभी जानते हैं यह समग्र शारीरिक प्रतिक्रिया विधि की बात करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं समग्र शारीरिक प्रक्रिया विधि के द्वारा ही उपरोक्त प्रक्रिया पूर्ण की जाती है। अर्थात पहले व्याख्या करना, फिर गुणों का वर्णन करना, उसके बाद लक्षणों का वर्णन करना, ये समग्र शारीरिक प्रतिक्रिया विधि की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। साथियों, एग्जाम को फतेह करना है तो आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। शिक्षक सहायम औपचारिकतया का भाषा अधिगमते, अर्थात औपचारिक तरीके से शिक्षिका की सहायता से सीखा जाता है कौन सी भाषा के द्वारा, तो आप सभी लोग जानते हैं द्वितीय या तृतीय भाषा की बात करेंगे। तो यहाँ पे द्वितीय भाषा दिया गया है। जी हाँ, द्वितीय भाषा या, या तृतीय भाषा को औपचारिक तरीकों से जो है शिक्षक की सहायता से ही सीखा जाता है और प्रथम मातृभाषा को अनुकरण के द्वारा सीखा जाता है। भाषायाय पाठचर्यां साहित्यम समावेशः स्यात् यतः, अर्थात साथियों भाषा की जो पाठचर्या है, पाठचर्या में साहित्य का समावेशन जो है किसके द्वारा होना बहुत ही ज़रूरी है। तो प्राथमिक स्तर पर भाषा के लिए पाठचर्या में साहित्य का हमेशा समावेशन होना जरूरी है। इससे क्या होता है, छात्रों में आलोचनात्मक क्षमता का विकास होता है। क्या होता है, आलोचनात्मक क्षमता का विकास होता है। अर्थात प्राथमिक स्तर पर भाषा के लिए पाठचर्या में साहित्य का समावेशन होना जरूरी है। इससे छात्रों में आलोचनात्मक क्षमता का विकास होता है। अगला प्रश्न है, भाषायाय कक्षायाम कथा कथनस्य महत्वभू-, महत्वपूर्ण भूमिका वर्तते। अर्थात साथियों भाषा की कक्षा में कथा कथन के द्वारा जो है महत्वपूर्ण भूमिका होती है, किसकी होती है सभी बताइएगा। तो भाषा की कक्षा में कथा कथन के द्वारा जो है एतत् नैतिक शिक्षणं ददाति। नैतिक शिक्षा विकसित होती है क्योंकि इसके द्वारा ही छात्र जो है सामाजिकता और मूल्यों को समझ पाता है। जी हाँ, भाषा की कक्षा में कथान कथा कथन के द्वारा ही छात्रों में नैतिक शिक्षा विकसित होती है क्योंकि इसके द्वारा छात्र सामाजिकता और मूल्यों को समझ पाते हैं। कश्चित् विषय या विषयम अधिकृत्य स्वतंत्रतया लेखितुं चतुर्थ कक्षायाः छात्रान् शिक्षकः नियोजितुं शक्नोति यदा सः विषय संबंधः अस्ति। अर्थात साथियों, शिक्षक किसी विषय को लेकर छात्रों को, शिक्षक जो है किसी भी विषय को लेकर छात्रों को स्वतंत्रतापूर्वक लिखने के लिए प्रेरित कर सकता है यदि वह विषय सामाजिक समस्या से संबंधित हो। किसके? सामाजिक समस्या में भी शिक्षक किसी भी विषय को लेकर छात्रों को स्वतंत्रतापूर्वक लिखने के लिए प्रेरित कर सकता है यदि सह विषय संबंध अस्ति, यदि वह विषय सामाजिक समस्या से संबंधित हो। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। पूर्व पठितायाः कथताय पुनः कथनार्थं छात्रेभ्यः निर्दिष्ट शिक्षकः आकलयितुं समर्थो भवेत्। अर्थात साथियों, प्रश्न पर पूछा जा रहा है कि पूर्व पठित कथा कहानी जो होती है को फिर से पढ़ने के लिए छात्रों को निर्देश देकर शिक्षक के द्वारा छात्रों की जो है किस क्षमता का आकलन किया जा रहा है, उच्चारण, वर्तनी, स्मृति शक्ति या अवबोधन। तो पूर्व पठित कथा कहानी को फिर से पढ़ने के लिए जो है छात्रों को निर्देश देकर शिक्षक के द्वारा जो है छात्रों की उच्चारण क्षमता का आकलन किया जा रहा है कि छात्र से उच्चारण कितना छात्र कर पाता है। ठीक है, पूर्व पठित कहानी को फिर से पढ़ने के लिए छात्रों को निर्देश देकर शिक्षक द्वारा छात्रों की उच्चारण क्षमता का आकलन किया जा सकता है। आप सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाएं अच्छे तरीके से आप जानते हैं, समझते भी हैं। अगला प्रश्न है, लेखन विषयक विषयक व्यतिक्रमे कथ्यते। अर्थात लेखन विषय को व्यतिक्रम क्या बोला जाता है? जब भी लिखने की बात की जाती है एक ही जिक्र आता है, वह है डिस्ग्राफिया। जी हाँ, डिस्ग्राफिया लेखन प्रक्रिया या कठिन एवं दोषपूर्ण है, और डिस्कैलकुलिया गणना संबंधी दोष है, और डिसलेक्सिया पठन संबंधी। तो तीन चीज़ आपको रट लेना है, डिसलेक्सिया पठन संबंधी, डिस्कैलकुलिया गणना संबंधी, और जो डिस्ग्राफिया है वह लेखन संबंधी।
अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। पठनम नाम न केवलम लिखित पाठस्य उच्चारणम अपितु एतद अपि महत्वपूर्ण यत् कश्यति। अर्थात पढ़ना केवल लिखित पाठ का उच्चारण करना नहीं होता है। पठनम न केवलम लिखित उच्चारणम अपितु, अर्थात पढ़ना केवल लिखित पाठ का उच्चारण करना नहीं होता है, बल्कि पढ़ते समय क्या होता है, क्या महत्वपूर्ण होता है, सभी बताइए। तो बल्कि पढ़ते समय क्या है, अर्थ के ज्ञान की बात करेंगे। आठ अर्थात पाठस्य अर्थस्य अवबोधनम कुर्यात्। पढ़ना केवल लिखित पाठ का उच्चारण करना नहीं होता है, बल्कि पढ़ते समय अर्थ का ज्ञान भी महत्वपूर्ण है। पाठस्य अर्थस्य अवबोधम कुर्यात्, अर्थात पठनम नाम न केवलम लिखित पाठस्य उच्चारणम अपितु एतत् अभि महत्वपूर्णम यत् पाठस्य अर्थस्य अवबोधनम कुर्यात्। D option is the right answer हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। 22 नंबर प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। अधोलिखितेषु का उक्ति समीचीनम, अर्थात निम्नलिखित में से कौन सा सही या कौन सा कथन सत्य दिया गया। देखिए, आप जानते हैं कि अनुभवानाम महत्वकोशेन सह बालाः विद्यालयम् आगच्छन्ति, अर्थात बालक अनुभवों के विस्तृत कोश के साथ विद्यालय आते हैं। अनुभव नाम महत्वकोशेन सह बालाः विद्यालयम् आगच्छन्ति, बालक अनुभवों के विस्तृत कोश के साथ विद्यालय आते हैं, यह कथन सत्य हो जाएगा। अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। विद्यार्थीनां कार्य निष्पादने दुर्बलतायाः कारणं ज्ञातुं शिक्षिका एकस्य परीक्षायाः प्रस्तुतिं करोति, सा परीक्षा कथ्यते। अर्थात साथियों, विद्यार्थियों के कार्य निष्पादन की दुर्बलता जान पाते ही या दुर्बलता जान जानने के कारण के बाद शिक्षिका जो है एकस्य परीक्षा प्रस्तुत करोति। शिक्षिका एक परीक्षा का क्या करती है, सभी लोग बताइए, निष्पादन करती हैं। एक है परीक्षा प्रस्तुति करना या निष्पादन करना, वह परीक्षा कौन सी होगी? देखिए बहुत ही आसान है। देखिए कार्य निष्पादन में दुर्बलता का कारण है, बच्चों में क्या है, कार्य निष्पादन की दुर्बलता आ रही है। उसके लिए जो शिक्षिका एक परीक्षा करेंगी वह परीक्षा होगी किसकी, निदानात्मक परीक्षा की बात करेंगे, डायग्नोस्टिक टेस्ट की बात करेंगे।
निदानात्मक परीक्षा के द्वारा ही शिक्षक अपने छात्रों के कार्य निष्पादन में दुर्बलता जान पाएंगे। देखिए आप शिक्षक हैं, आप बच्चों में कैसे कार्य निष्पादन की दुर्बलता जान पाएंगे, किसके कारण? निदानात्मक परीक्षा के द्वारा ही जान पाएंगे। ठीक है, और उपचारात्मक शिक्षण के द्वारा उस दुर्बलता को दूर किया जाएगा। दुर्बलता को दूर करना होगा तो फिर आपका उपचारात्मक शिक्षण है, और दुर्बलता जानना है उसके लिए निदानात्मक है। तो जानने के लिए निदानात्मक और दूर करने के लिए उपचारात्मक, ये दोनों को आपको समझ लेना है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की जो आप लोगों के स्क्रीन पर है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और इस प्रकार के संस्कृत में शिक्षा शास्त्र पेडागॉजी में बहुत बार पूछे गए प्रश्न पूछे भी जाते हैं। प्रश्न देखिएगा, कच्चित् भाषा शिक्षिका एकां कक्षा पठित्वा स्वदैनन्दिन्या लिखति छात्रेभ्यः भाषा क्रीड़ा बहु अरोचत। अर्थात ते तस्यां क्रीडायां सक्रिय भागं गृहीतवन्तः परन्तु तृतीये समूहे अपेक्षितं प्रतिफलं न प्राप्त प्राप्तवान्, एतद् उदाहरण अस्ति तस्याः। अर्थात साथियों देखिए, कक्षा पढ़ाने के बाद अपनी डायरी में लिखना, ये जो उदाहरण है शामिल किया जाता है। जो कक्षा में पढ़ाते हैं, ठीक है, वो अपनी डायरी में लिखना, तो ये जो कहला जाएगा वह कहला जाएगा उपसंख्यात्मक वृत्तस्य की बात करेंगे। अर्थात अगर समझें, देखिए उपसंख्यात्मक वृत्तस्य के अंतर्गत कक्षा पढ़ाने के बाद अपनी डायरी में लिखना आदि उदाहरण शामिल किए जाते हैं। किसमें? उपख्यात्मक वृत्तस्य में शामिल किए जाते हैं। एक है प्रभावी भाषा शिक्षिका। देखिए एक प्रभावी शिक्षक जो है, एक जो प्रभावी भाषा का शिक्षक है, पाठ्य पुस्तक पुस्तकस्य उपयोगः करिष्यति तथैव पाठ्यपुस्तकाद् बहिरपि गमिष्यति, तेषां प्रश्न पात्राणां निर्माणं करिष्यति, यानि पाठ्यपुस्तकधारितानि एव सन्ति जो पाठ्यपुस्तकैः निर्धारित पाठ्यपुस्तकादि बहिः न गमिष्यति, पाठ्यपुस्तकस्य समस्त प्रश्नानाम् उत्तराणि छात्राणि अधिगम्यति। अर्थात साथियों, एक प्रभावी भाषा शिक्षक की अगर बात करें, तेषां प्रश्न पत्र निर्माणं करिष्यति, यानी अर्थात एक प्रभावी शिक्षक उन प्रश्नों का निर्माण करेगा, परंतु वह पाठ्य पुस्तक के बाहर, पाठ्य पुस्तक धारितानि, पाठ्य पुस्तक के बाहर वाले या संबंधित प्रश्नों को छात्रों को समझा सकता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए समझिए, एक प्रभावी शिक्षक उन प्रश्नों का निर्माण करेगा जिनमें जो है, सभी लोग बताइएगा, परंतु वह पाठ्यपुस्तक के बाहर वाले या संबंधित प्रश्नों को छात्रों को समझा सकता है। ठीक है, यहाँ पे दिया गया है तेषां प्रश्नपत्र निर्माणं करिष्यति यानी पाठ्यपुस्तक धारितानि एवं सन्ति जो पाठ्यपुस्तक। ठीक है, तो पाठ्यपुस्तक के बाहर वाले जो संबंधित वाले छात्रों को समझा सके उसी प्रकार के वह प्रश्न का निर्माण करेगा एक भाषा का शिक्षक। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, भाषा अधिगमनार्थम किम सर्वाधिक महत्वपूर्णम। देखिए भाषा अधिगम के लिए जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण किसके लिए होता है, सभी जानते हैं बाल साहित्यम। ठीक है, भाषा अधिगम के लिए बाल साहित्य सर्वाधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि बाल साहित्य के द्वारा छात्रों को रुचकर माध्यम से भाषा सिखाई जा सकती है। किम विद्यार्थिम किम विद्यार्थिषु सज, सजन या सर्जनशीलताम प्रोत्साहिष्यति, अर्थात साथियों किस प्रकार के विद्यार्थियों में जो है सर्जनशीलता सृजनशीलता का विकास होगा, सभी लोग बताइए, और उन्हें प्रोत्साहन भी मिलेगा। तो किस प्रकार के विद्यार्थियों में सृजनशीलता का प्रोत्साहन मिलेगा, वह होगा स्वानुभावानुसारम स्वतंत्रता लेखितुम अवसर प्रदानम, अर्थात यदि छात्रों को स्वयं के अनुभव लेखन की स्वतंत्रता दी जाएगी तो उनमें सृजनशीलता का विकास होगा और उन्हें प्रोत्साहन भी मिलेगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भाषा या है मन है प्रतिचित्रम नामय, अर्थात साथियों भाषा के मन में प्रतिचित्रण का नाम क्या हो सकता है? तो एकस्य साहसिक कार्यस्य कार्ययोजना तथा तस्याः निवेदनम कर्तु छात्रेभ्यः ने, ने आपका निर्देश है। अर्थात एक साहसिक कार्य के लिए कार्य योजना तथा उसका निवेदन करने के लिए छात्रों को निर्देश दिया गया कि उस कार्य को करने से पहले मानसिक संकल्पना द्वारा जो योजना तैयार की जाती है उसे भाषा शिक्षण में मनः प्रतिचित्रण नाम से जाना जाता है। आइए समझ लेते हैं। देखिए साथियों, एक साहसिक कार्य के लिए कार्य योजना तथा उसके निवेदन करने के लिए छात्रों को निर्देश दिया गया। उस कार्य को करने से पहले मानसिक संकल्पना द्वारा जो योजना तैयार की जाती है उसे भाषा शिक्षण में मनः प्रतिचित्रण नाम से जाना जाता है। और ये पूछा भी गया है, भाषा या है मनः प्रतिचित्रण नाम, नहीं नहीं भाषा में मनः प्रतिचित्रण नाम कब जाना जाता है, किसके द्वारा जाना जाता है? तो हमने क्या कहा, एक साहसिक कार्य के लिए कार्य योजना तथा उसके निवेदन करने के लिए छात्रों को निर्देश दिया गया। उस कार्य को करने से पहले मानसिक संकल्पना जो द्वारा जो योजना तैयार की जाती है उसी को ही मनः प्रतिचित्रण कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दिया गया है आपको एकस्य साहसिक कार्य कार्यस्य कार्य योजना तथा तस्याः निवेदनम कर्तुम छात्रेभ्यः निर्देश है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे।
अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है, लेखन कौशलस्य विकास क्रमे किम सर्वाधिक महत्वपूर्ण? देखिए, लेखन कौशल के विकास क्रम में जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है वह सभी लोग जानते हैं, शुद्ध वर्तनी का प्रयोग करना होता है। ठीक है, लेखन कौशल के विकास क्रम में शुद्ध वर्तनी का प्रयोग सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि शुद्ध वर्तनी के द्वारा ही लेखन कार्य में महारत हासिल की जा सकती है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, विद्यार्थी आनंदनार्थम पठनम सामान्य पठन कौशल विकासये च यस्मिन् पठने उद्देश्यम अस्ति तत् पठनम कथ्यते। अर्थात साथियों, सामान्य पठन कौशल की बात कर रहे हैं। विद्यार्थी आनंदनार्थम पठनम सामान्य कौशलम विकास है। सामान्य पठन कौशल के विकास के लिए अध्यापक द्वारा आदर्श वाचन करने के बाद छात्रों द्वारा उसका जो है अनुवाचन कराया जाता है। क्या कराया जाता है? अनुवाचन कराया जाता है, जिसमें छात्र प्रसन्नतापूर्वक पढ़ते हैं और इससे छात्रों की रुचि भी बढ़ती है। तो इस पठन को क्या कहेंगे? अनुवाचन या पश्चात पठन। ठीक है, अनुवाचन या पश्चात पठन कहेंगे, पोस्ट रीडिंग की बात करेंगे। अर्थात सामान्य पठन पठन कौशल के विकास के लिए अध्यापक द्वारा आदर्श वाचन करने के बाद छात्रों द्वारा उसका अनुवाचन कराया जाता है, जिसमें छात्र प्रसन्नतापूर्वक पढ़ते हैं और इससे छात्रों की रुचि भी बढ़ती है और इस पठन को अनुवाचन या पश्चात पठन कहा जाता है। अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है, कविता पाठन समय किम सर्वाधिक महत्वपूर्ण? अर्थात साथियों, कविता पाठ करते समय सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होता है? सभी जानते हैं कविता पाठन के समय जो होता है सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण होता है वह कविता भावनात्मक विषयान स्पृति, अर्थात कविता भावात्मक विषयों को स्पर्श करती हो ताकि छात्र उसमें रुचि ले सकें। तो कविता पाठ करते समय सर्वाधिक महत्वपूर्ण है कविता भावात्मक विषयों को स्पर्श करती हो ताकि छात्र उसमें अधिक ज़्यादा से ज़्यादा रुचि ले सकें। अगला प्रश्न है, संभाषण कौशले अत्यंत महत्वपूर्णम अस्ति। देखिए, संभाषण कौशल की बात कर रहे हैं। संभाषण कौशल जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण या अत्यंत महत्वपूर्ण किस पर होता है? अलंकारिक भाषा प्रयोग पर होता है। संभाषण कौशल में भाषा प्रवाहमयी, अलंकारिक व रसयुक्त होनी चाहिए। जी हाँ, संभाषण कौशल में अत्यंत महत्वपूर्ण अलंकारिक भाषा का प्रयोग। संभाषण कौशल में भाषा प्रवाहमयी, अलंकारिक व रसयुक्त होनी चाहिए। अगला प्रश्न है साथियों, एकस्य भाषायाः अधिगम समये छात्राः कां विशिष्ट समस्याम् अनुभवति इति अवगन्तुं या अवगन्तुं शिक्षकाः यां परीक्षाम् आयोजयति सा कथ्यते। अर्थात साथियों, एक यहाँ पे दिया एकस्य भाषाया अधिगम समय, एक भाषा में जो है अधिगम के समय जो है छात्रों में कौन सा विशेष समस्या का अनुभव करता है जब अग्रिम लक्ष्य के रूप में वार्तालाप पर जोर दिया जाता है, तो वह हमारी हो जाती है साथियों, उसे कहते हैं संवादनात्मक परीक्षा, कम्युनिकेटिव टेस्ट कहा जाता है। एक भाषा अधिगम समय छात्र में जो है विशिष्ट समस्या अनुभव अगर आ रही है और तो संवादनात्मक परीक्षा अर्थात साथियों संवादनात्मक परीक्षा भाषा शिक्षण के लिए एक दृष्टिकोण है जो बातचीत के साधनों और अग्रिम लक्ष्य के रूप में वार्तालाप पर जोर देता है, वह संवादनात्मक परीक्षा की बात करेंगे। अगला प्रश्न है जो आप लोगों की स्क्रीन पर है, थर्टी फोर्थ नंबर जो आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, फीडबैक भी आप लोग बेहतरीन करेंगे। समविभाग पोर्टफोलियो विषय का उक्ति समीचीनम। देखिए पोर्टफोलियो से सभी सम, आपके परिचित होंगे, इसे संस्कृत में समविभाग कहते हैं। इस विषय का सर्वाधिक जो होगा वह होता है छात्राणाम कृतीनाम संग्रहता सुरक्षिता स्थापनम एतस्य प्रमुखम प्रयोजनम। अर्थात साथियों छात्रों के कृतियों का संग्रह तथा सुरक्षित स्थापना संविभाग पोर्टफोलियो विषय का प्रमुख प्रयोजन होता है। क्या होता है? छात्रों की कृतियों का संग्रह तथा सुरक्षित स्थापना पोर्टफोलियो अर्थात संविभाग विषय का प्रमुख प्रयोजन होता है। अगला प्रश्न है थर्टी फाइव नंबर, पैंतीसवां प्रश्न है, स्वरोच्चारण अस्ति विविधता ध्वनि वायोः निधातस्य या इंद्रियस्य, सभी जानते हैं। देखिए जब भी स्वर उच्चारण की बात करते हैं, ठीक है, इंटोनेशन की बात कर रहे हैं, ये जो विविधता कहलाती है, स्व उच्चारण करते समय किसमें विविधता होती है सभी लोग बताइएगा, ध्वनि में, जी हाँ साउंड में। तो स्व उच्चारण करते समय किसमें विविधता होती है? ध्वनि अर्थात साउंड में विविधता होती है, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, वाणी गृहे अधिकम न वदति किंतु विद्यालये बहुवार्तालापं करोति एतत् सूचयति यति। अर्थात यदि वाणी, वाणी गृहे अधिकम न वदति, सभी लोग बताइएगा, यदि वाणी नामक छात्रा कक्षा में बहुत अधिक बोलती है, वाणी गृहे अधिकम न वदति, घर में अधिक नहीं बोलती है किंतु विद्यालय में वह बहुत वार्तालाप करती है, बहुत बोलती है। वाणी एक बालिका का नाम है यहाँ पे, ठीक है, तो वाणी गृहे अधिकम ना वदति, घर में कुछ भी नहीं बोलती लेकिन विद्यालय में वह बहुत वार्तालाप बोलती है। ये क्या सूचना कर रहा है? यह सूचना कर रहा है, इससे सूचना मिलती है कि शिक्षक कक्षाया अनुशासन विषय लक्ष्यम ना ददाति। सभी लोग बताइएगा क्या सी ऑप्शन सही होगा?
देखिए इसका अर्थ यह है कि शिक्षक कक्षा अनुशासन की तरफ ध्यान नहीं देते हैं, या, या आपका इसका आंसर हो जाएगा कि विद्यालय तस्याम विचाराम स्वीकृति लभते, बहुवार्तालाप कर्तुं विद्यालय अवसरम लभते, स्वगृह तस्यै न रोचते। सभी लोग बताइए। तो यदि वाणी नामक छात्रा कक्षा में बहुत अधिक बोलती परंतु घर पर नहीं बोलती, इसका अर्थ यह है शिक्षक का कक्षा अनुशासन की तरफ ध्यान नहीं देना, यहाँ पे यह बताया गया है। लेकिन क्या है आपका आंसर सही है, सही बताइए। देखिए हो सकता है उसकी घर में उसकी भाषा को मान्यता नहीं दी जाती हो, विद्यालय में मान्यता दी जाती हो, अर्थात ये भी तो हो सकता है कि विद्यालय तस्या विचाराम स्वीकृति लभते या बहुवार्तालापम कर्तुम विद्यालय अवसरः लभते, ये भी तो हो सकता है। बी ऑप्शन भी तो आपका हो सकता है। तो ये क्वेश्चन पे कंफ्यूजन हो रहा है, चलिए हम कमेंट बॉक्स में आपको बता देंगे। आप लोग भी अपना राय बताइए इस प्रश्न का फीडबैक क्या होना चाहिए, क्योंकि हमें डाउट हो रहा है सी ऑप्शन पर, सी ऑप्शन नहीं लग रहा है। ठीक है, इस प्रश्न पर खोजबीन करेंगे और फीडबैक के माध्यम से बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। अभी हम इस पर सटीक सही उत्तर नहीं बता सकते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, भाषा दक्षतायाम के द्वे तत्वे सन्नि सन्निविष्टे, अर्थात भाषा की दक्षता की बात कर रहे हैं। भाषा की दक्षता के दो प्रमुख जो तत्व हैं, सन्निविष्टे मतलब प्रमुख तत्व कौन कौन से हैं, सभी लोग बताइए। एक होता है साथियों द्रुत पठनम और क्रम वीक्षणम, द्रुत पठनम और क्रम वीक्षणम अर्थात शीघ्रता से पढ़ना। द्रुत पठन मतलब क्या होता है, शीघ्रता से पढ़ना, और क्रम वीक्षणम मतलब होता है अगले क्रम के शब्दों को देखकर सोचते रहना। तो भाषा दक्षता के दो मुख्य तत्व होते हैं, एक द्रुत पठन शीघ्रता से पढ़ना और दूसरा होता है क्रम वीक्षणम, अगले क्रम के शब्दों को देखकर सोचते रहना। अगला प्रश्न स्क्रीन पर, भाषा अधिगमः सहजता भविष्यति यदि, अर्थात साथियों भाषा अधिगम जो होती है सहज रूप से भविष्य की अगर बात करें, भविष्यति मतलब आप लोग समझ गए होंगे। बच्चों को भाषा सिखाते समय परीक्षा पर ध्यान नहीं देना चाहिए। क्या है, बच्चों में भाषा अधिगम सहजता भविष्यत यदि, यदि आप परीक्षा में ध्यान नहीं देंगे तो भाषा अधिगम जो होती है वह सहज हो जाती है। अर्थात बच्चों को भाषा सिखाते समय परीक्षा पर ध्यान नहीं देना चाहिए, बल्कि उन्हें मौखिक कार्य, संवाद, तर्क, वितर्क आदि के द्वारा भाषा सीखने के अवसर प्रदान करना चाहिए। ठीक है, तो परीक्षा ना भवेत, बच्चों को भाषा सिखाते समय परीक्षा पर ध्यान नहीं देना चाहिए, बल्कि उन्हें मौखिक कार्य, संवाद, तर्क, वितर्क आदि द्वारा भाषा सिखाने के अवसर प्रदान करने चाहिए। लेखनम अस्ति नातो, अर्थात फलम प्रक्रिया, प्रक्रिया हस्ताक्षरा, हस्ताक्षर अभ्यासैः, हस्ताक्षर अक्षर अभ्यासैः प्रक्रिया या प्रक्रिया फलम, सभी बताइए।
देखिए, बालकों के लिए लेखन एक प्रक्रिया है, ना कि क्या है, सभी लोग बताइए, हस्ताक्षर के लिए अभ्यास। लेखन क्या है? बालकों के लिए लेखन एक प्रक्रिया है। तो यहाँ पे आपका जो बी ऑप्शन दिया गया है, प्रक्रिया हस्ताक्षर अभ्यास है। तो बालकों के लिए लेखन प्रक्रिया है, ना कि, सभी बताइए, ना कि हस्ताक्षर के लिए अभ्यास। क्योंकि आप जानते हैं कि भाषा शिक्षण का क्रम सुनना, बोलना और पढ़ना और लिखना होता है। क्रम क्या होता है? सुनना, बोलना और पढ़ना लिखना होता है। हो सकता है कुछ प्रश्न में आपको समझने में दिक्कत आ रही हो, कमेंट अवश्य बताइएगा। छात्राणाम लेखन कौशलस्य आकलनार्थम शिक्षिका प्रमुखतया ध्यानं दद्यात्। अर्थात साथियों, छात्रों में जो है लेखन कौशल के आकलन के लिए सर्वाधिक ध्यान किस पर दिया जाना चाहिए? लेखन कौशल के आकलन करना है तो शिक्षिका जो है प्रमुख रूप से किस पर ध्यान देगी? तो शिक्षिका को प्रमुख रूप से शुद्ध वर्तनी पर ध्यान देना है। जी हाँ, लेखन कौशल के आकलन के लिए सर्वाधिक ध्यान शुद्ध वर्तनी पर दिया जाता है। इसके बाद विचारों के अभिव्यक्ति पर। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दस प्रश्न और बचे हुए हैं, टॉप फिफ्टी में से चालीस प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं। पठन पूर्व कार्याणि सन्ति, अर्थात पठन कार्य से पूर्व क्या करना चाहिए? तो पठन पूर्व के कार्य के क्या होती है? एक शिक्षिका को अध्यापक अध्यापिका को क्या कार्य करना चाहिए पठन पूर्व? तो पढ़ने के पहले जो है कठिन शब्दों का अर्थ कर सूचना की बात करेंगे, या आप कह सकते हैं कि पाठे प्रयुक्ताम व्याकरण नियमा व्याख्यानं करोति विद्यार्थी पाठन बोधस्य आकलनम या पाठ संबद्ध पूर्व ज्ञानस्य उद्बोधने छात्राणाम सज्जीकरणम। सही बताइए क्या होगा? देखिए, पठन कार्य से पूर्व शिक्षक सभी कठिन शब्दों का अर्थ बताएं ताकि छात्र आसानी से पठन कार्य पूर्ण कर सकें और शुद्ध अनुवाचन भी कर सकें। देखिए, पठन पूर्व कार्य का सबसे प्रमुख अगर होता है कि विद्यार्थियों में पाठा पठनावबोधस्य आकलन, आपका ऑप्शन नंबर बी भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर डी ऑप्शन सी टेट ने माना है तो हम C sorry D option C TET ने माना है तो डी ऑप्शन की तरफ जाएंगे कि पठन कार्य से पूर्व शिक्षक सभी कठिन शब्दों का अर्थ बताएं ताकि छात्र आसानी से पठन कार्य पूर्ण पूर्ण कर सकें और शुद्ध अनुवाचन भी कर सकें। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। रटन अभ्यास कारणेन विद्यार्थिनां विकासे कीदृशः या कीदृशः क्षति भवति। क्षति मतलब लॉस या कमी की बात करेंगे।
तो रटन अभ्यास करने से, ठीक है, यदि छात्र रटने के अभ्यास पर अधिक ध्यान देंगे तो वे अध्ययन पर समुचित नहीं ध्यान देंगे सकेंगे। इससे क्या होता है, इससे बच्चे में क्या है, बौद्धिक विकास की कमी आती है, अर्थात ते अध्ययन अध्ययन रो अध्ययनोपरि समुचित ध्यानं ददातु अशक्ताः भवन्ति। अर्थात यदि छात्र रटने के अभ्यास पर अधिक ध्यान देंगे तो वे अध्ययन पर समुचित ध्यान नहीं दे सकेंगे, जिससे उनके बौद्धिक विकास में कमी आ जाएगी। सभी कमेंट कीजिएगा। भाषा शिक्षण संदर्भे आगमनात्मक पद्धति ऐसा लाभ है अस्ति। भाषा शिक्षण की आगमन पद्धति के संदर्भ में छात्रों द्वारा जो लाभ होगा वह क्या लाभ होता है? तो भाषा शिक्षण में अगर आगमनात्मक पद्धति की बात करें, इसका लाभ जो होता है बच्चों में, विद्यार्थियों में रटन अभ्यास न कुर्वती, अर्थात बच्चों में रटने का अभ्यास नहीं कराया जाता है, बल्कि उन्हें उदाहरण से नियमों की तरफ अग्रसर करते हुए समझाया जाता है। और सभी जानते हैं जब भी आगमनात्मक पद्धति की बात करते हैं उदाहरण से नियम की ओर की बात ही की जाती है। तो भाषा शिक्षण की आगमन आगमन पद्धति के संदर्भ में छात्रों द्वारा रटने का अभ्यास नहीं कराया जाता है, बल्कि उन्हें उदाहरण से नियमों की तरफ अग्रसर करते हुए समझाया जाता है, बल्कि निगमन विधि इसके विरुद्ध कार्य करती है। भाषा तावत अभिव्यक्ति स्वमतव्यक्तिकरणस्य सर्वश्रेष्ठ माध्यम अस्ति। देखिए, भाषा अभिव्यक्ति तथा अपने मत की अभिव्यक्ति में सर्वश्रेष्ठ जो होता है, सर्वश्रेष्ठ जो माध्यम होता है वह विनिमय का होता है, एक्सचेंज, आदान प्रदान का माध्यम होता है। अर्थात भाषा व्यक्ति तथा अपने मत की अभिव्यक्ति के सर्वश्रेष्ठ विनिमय अर्थात आदान प्रदान का माध्यम होता है। अगला प्रश्न है, भारतीय भारतीय छात्रस्य कस्याः शिक्षणाय महती आवश्यकता अस्ति। तो भारतीय छात्राश्च कस्याः शिक्षणाय महती आवश्यकता अस्ति। अर्थात साथियों, भारतीय छात्रों के शिक्षण के लिए सबसे महती आवश्यकता, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण आवश्यकता किसकी होती है? सभी लोग बताइएगा। मातृभाषा की, मातृभाषा प्रादेशिक भाषा की, मातृभाषा आंग्ल भाषा की, कह अपि तिष्ठ भाषा है। तो ये सभी तीनों भाषाएं जो है आपकी भारतीय छात्रों के लिए शिक्षण शिक्षण के तौर पर महत्वपूर्ण मानी जाएगी। अर्थात भारतीय छात्रों के शिक्षण के लिए मातृभाषा, प्रादेशिक भाषा और आंग्ल भाषा अति आवश्यक है। तीनों भाषाएं अति आवश्यक है।
अभिव्याप अभिव्यापक कक्षायां भाषा शिक्षणे इयम एका समस्या है, अर्थात अभिव्यापक कक्षा में उपयुक्त भाषा अधिगम के लिए अनुकूलन या अनुकूल वातावरण का विकास न होना भाषा शिक्षण की समस्या है। तो भाषा अभिव्यापक कक्षा में जो है या अभिव्यापक कक्षा में उपयुक्त भाषा का शिक्षण न करना क्या एक समस्या है। अभिव्यक्तात्मक भाषा कक्षा में या भाषा शिक्षण में उपयुक्त भाषा अधिगम वातावरण विकासानुकूलता है असमर्था है, अर्थात भाषा अधिगम के लिए अनुकूल वातावरण का विकास न होना ही भाषा शिक्षण की समस्या है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अध अधस्तनेषु कतमम उत्तरम मातृभाषा शिक्षण उपयोगी ज्ञान लक्ष्येषु अन अन्यतमम अस्ति, अर्थात मातृभाषा शिक्षण के लिए किसकी बात कर रहे हैं? अधनस्थ इनमें से कौन सी जो है उत्तर जो है मातृभाषा शिक्षण उपयोगी ज्ञान लक्ष्येषु अन्यतमम नास्ति, अर्थात मातृभाषा शिक्षण के लिए उच्चारण का ज्ञान अर्जन करना उपयोगी नहीं है। किसका? उच्चारण का ज्ञान करना उपयोगी नहीं है। बाकी भाषागत आपका जो दिया गया है, भाषागत विभिन्न प्रकार लेखनम ज्ञानार्जनम करनम, भाषा भाषा तत्वानम प्रभूत ज्ञानम प्राप्ति, विषय वस्तुतः ज्ञानार्जनम, ये तीनों आपके मातृभाषा पर शिक्षण उपयोगी ज्ञान लक्ष्य सुअनंतम होगा, लेकिन उच्चारण ज्ञानार्जन नहीं होगा, क्योंकि मातृभाषा शिक्षण के लिए उच्चारण का ज्ञान अर्जन कराना उपयोगी नहीं है। विषय वस्तु का ज्ञान होना भी आवश्यक नहीं है, ये भी आपको ध्यान दीजिए। निम्नलिखितेषु का वा पद्धति शिक्षण पद्धति उच्यते? चयन पद्धति, रुचि पद्धति, प्रेरणा पद्धति उपयुक्त। देखिए संस्कृत फटाफट बोलने वाला फटाफट करने वाला नहीं है, समझने की बात है, क्योंकि ये आपकी जो भाषा संस्कृत है, ठीक है, द्वितीय भाषा है, जिन्होंने सेलेक्ट किया है, प्रथम भाषा वाले तो खटाखट समझ गए होंगे, द्वितीय भाषा में थोड़ा समझना पड़ता है, ठीक है। और हम भी संस्कृत के तो टीचर हैं नहीं कि चलिए फटाफट कर लेते हैं, ठीक है, हम भी समझते हैं, फिर आपको समझाने की कोशिश करते हैं, आपसे शेयर करने की कोशिश करते हैं। तो निम्नलिखित कावा पद्धति शिक्षण पद्धति उच्यते, वह हो जाएगी चयन पद्धति भी है, रुचि पद्धति भी है और प्रेरणा पद्धति भी है। तो चयन, रुचि और प्रेरणा पद्धति तीनों शिक्षण पद्धतियों के अंतर्गत जो है आपकी शिक्षण पद्धति उपयोगी मानी जाती है। दो प्रश्न है और कंप्लीट करते हैं। स्टॉप फिफ्टी प्रश्नों की क्लास को कंप्लीट करते हैं। उपचारात्मक शिक्षण पद्धति इति, देखिए उपचारात्मक शिक्षण पद्धति कौन होती है? तो समस्या समाधानम साफल्यम प्रति प्राप्यति। उपचारात्मक हमने पहले बताया भी था उपचारात्मक पद्धति के बारे में, ठीक है। तो छात्रों की समस्याओं के समाधान के लिए उपचारात्मक शिक्षण पद्धति अपनाई जाती है और समस्या खोजने के लिए निदानात्मक पद्धति अपनाई जाती है। जो तो निदानात्मक किसके लिए होती है? समस्या खोजने के लिए, और समस्या समाधान के लिए उपचारात्मक पद्धति अपनाई जाती है। और इस क्लास का अंतिम पचासवां प्रश्न, निम्नलि-, निम्नलिखितेषु कतमम् उत्तरं प्रादेशिक भाषा विकासाय समस्याय नस्ति इति सूचयति। निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है कि इनमें से जो है प्रादेशिक भाषा विकास के संदर्भ में जो है छात्रों को समस्या नहीं होती है। किसको समस्या नहीं होती है? छात्रों को, बल्कि वह इस विषय के संदर्भ में लोगों के संपर्क में नहीं रहता है, क्योंकि वह केवल अपने संबंधियों और मित्रों के संपर्क में अधिक रहता है। अर्थात अस्मिन् विषये जनानां परि-, परिचय अभाव है। अर्थात प्रदेश, प्रादेशिक भाषा के विकास के संदर्भ में छात्र को समस्या नहीं होती है, बल्कि वह इस विषय के संदर्भ में लोगों के संपर्क में नहीं रहता, क्योंकि यह केवल अपने संबंधी और मित्रों के संपर्क में अधिक रहता है। ये रहे टॉप 50 प्रश्न जो हम कोशिश किए हैं आप लोगों को अच्छे तरीके से बेहतरीन प्रश्न समझाने की। अगर आप लोगों को समझ में आ गए हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। बाकी आपकी ई वी एस पर्यावरण के अगला जो प्रैक्टिस पेपर अभ्यास प्रश्न पत्र आएगा उसकी तैयारी करते हैं। और सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु सभी को नमन है, सभी आपके माता पिता को जायसवाल सर का प्रणाम है। जल्द ही मिलते हैं अगले क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।